नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का 66th BPSC का Practice Set 4। आज के इस वीडियो में हम बनाएंगे बीपीएससी का pt एग्जाम दिसंबर में लिया जाएगा, तो ऐसे में आपके पास मात्र दो महीने का समय बच गया है। आप डेली एक Practice Set अवश्य बनाइए जिससे आपको मैक्सिमम प्रश्नों का रिवीजन हो सके और आपको किस सेक्शन में ज़्यादा ध्यान देना है और कितने स्तर तक आपकी तैयारी हुई है वो भी आपको मालूम चल सके। पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ से मिल जाएगा। पहला क्वेश्चन है, कौन सा देश ग्रुप ऑफ ट्वेंटी जी ट्वेंटी का हिस्सा नहीं है? ऑप्शन है चीन, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण कोरिया या पाकिस्तान। इसका आंसर हो जाएगा option number D Pakistan. Pakistan G twenty का हिस्सा नहीं है। 2019 में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन ओसाका में हुआ और जी ट्वेंटी का पंद्रहवां शिखर सम्मेलन रियाद में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2019 तक भारत में कितने यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अड़तीस। 2019 तक भारत में अड़तीस यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल है। यूनेस्को विश्व द्वारा धरोहर सूची में शुरुआत 1978 से प्रारंभ किया गया था और वर्तमान में भारत में कितना है तो अड़तीस है। हाल ही में पिंक सिटी जयपुर को 6 जुलाई 2019 को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व की पहली सशस्त्र उभयचर ड्रोन नाव जिसे मरीन लिजर्ड भी कहा जाता है किस देश के द्वारा विकसित की गई है? ऑप्शन है इंडिया, अमेरिका, इजराइल, चीन। इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर डी चीन। विश्व की पहली सशस्त्र उभयचर ड्रोन नाव जिसे मरीन लिजर्ड भी कहा जाता है चीन के द्वारा विकसित की गई है। चीन के द्वारा पहली सशस्त्र उभयचर ड्रोन पानी और जमीन दोनों पर चलेगी। इसका सफल परीक्षण हाल ही में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरो यूरोपीय संघ की मुद्रा की शुरुआत कब से की गई थी? इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर बी एक जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे। यूरो जिसे यूरोपीय संघ की मुद्रा कहते हैं इसकी शुरुआत एक अप्रैल उन्नीस सौ निन्यानवे को की गई थी और यूरोपीय विनिमय तंत्र उन्नीस सौ पंचानवे में शुरू किया गया था। आपको याद रखना है वर्तमान में अभी यूरोपीय यूनियन में शामिल सत्ताईस देशों में से उन्नीस देशों की मात्र मुद्रा जो है क्या है, यूरो है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोहिमा की लड़ाई ब्रिटिश भारत और निम्नलिखित में से किस देशों के बीच लड़ी गई थी? जर्मनी, जापान, तुर्की। इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर बी जापान। कोहिमा की लड़ाई ब्रिटिश भारत और जापान के बीच लड़ी गई थी और हाल ही में पचहत्तरवीं वर्षगांठ इसकी चार अप्रैल दो हज़ार उन्नीस को नागालैंड सरकार द्वारा यूके और जापान प्रतिनिधियों के साथ स्मरण सुलह और पुनर्जन्म विषय के साथ इसको मनाया गया है। तो आपको याद रखना है यह काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पचहत्तरवीं वर्षगांठ इसको मनाया गया है चार अप्रैल दो हज़ार उन्नीस को। तो यह जापान और भारत के बीच में, ब्रिटिश भारत के बीच में इसको लड़ा गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस संगठन ने भारत का पहला पर्यावरण 2019 रिपोर्ट प्रस्तुत किया है? इसका आंसर जाएगा option number C, centre for science and environment. Centre for science and environment ने भारत का पहला रिपोर्ट 2019 रिपोर्ट जारी किया है और इसमें भारतीय परिवेश की एक बहुत गंभीर तस्वीर सामने आई है। आपको याद रखना है, centre for science and environment की स्थापना 1980 में किया गया था और इसके संस्थापक अनिल अग्रवाल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद आईसीसी के अनुसार 2019 के सर्वश्रेष्ठ क्रिकेटर पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? इसका आंसर जाएगा option number C, Ben Stokes. अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट पुरस्कार आईसीसी के द्वारा सबसे क्रिकेट पुरस्कारों में सूची में आपको बता दें, बेन स्टोक्स को 2019 का मिला, जो इंग्लैंड के क्रिकेट खिलाड़ी हैं। इनको Sir Garfield Sobers trophy for the best cricket of the year मिला और रोहित शर्मा को one day cricketer, ODI cricketer ये तो ईयर आपको मिला था और T twenty performance of the year Deepak Chahar को मिला था। भारत और बांग्लादेश के खिलाफ सात रन देकर मात्र छः विकेट लिए थे, तो इनको T twenty performance of the year मिला था। और एलिसा पेरी ऑस्ट्रेलिया के हैं, इनको रेसेल हेलोई फ्लिंट अवार्ड मिला था ICC women cricket of the year 2019 का। आईसीसी से संबंधित आपको कुछ बातें ध्यान रखना है। इसमें सदस्य कुल 105 है। 105वां सदस्य संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए शामिल हुआ इसमें, और इसका मुख्यालय कहाँ है? दुबई में है। इसके अध्यक्ष शशांक मनोहर है और मुख्य कार्यकारी कौन है? तो मनु साहनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी एक कैसी संस्था है? इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ई, वैधानिक निकाय है। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी एक वैधानिक निकाय है। इसकी शुरुआत उन्नीस अट्ठाईस दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन को तत्कालीन शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ने किया था। तो आपको याद रखना है, यह एक वैधानिक निकाय है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार ने कितने शहरों में शहरी वन बनाने के लिए नगर वन परियोजना शुरू की है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 200। भारत सरकार ने 200 शहरों में शहरी वन बनाने के लिए नगर वन परियोजना शुरू की है। नगर वन परियोजना के तहत अगले पाँच वर्षों में देश भर में 200 नगर वन विकसित किए जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थोक मूल्य सूचकांक में निम्नलिखित में से किस वस्तु का वेटेज सबसे अधिक रहता है? इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर बी, विनिर्मित माल। थोक मूल्य सूचकांक में विनिर्मित माल का वेटेज सबसे अधिक होता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, के के बिरला फाउंडेशन द्वारा प्रतिष्ठित बिहारी पुरस्कार किसके दिए जाने की घोषणा की गई है? इसका आंसर जाएगा option number C, Manisha Kulshreshtha. K K Birla foundation द्वारा प्रतिष्ठित अट्ठाईसवां बिहारी पुरस्कार मनीषा कुलश्रेष्ठ को दिए जाने की घोषणा किया गया है। अट्ठाईसवां बिहारी पुरस्कार राजस्थान की मनीषा कुलश्रेष्ठ को प्रदान किया गया है और इसकी घोषणा 2018 में की गई थी। तो आपको याद रखना है, यह पुरस्कार उनके प्रसिद्ध हिंदी उपन्यास स्वप्नवास के लिए मिला जाएगा और इस पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे में के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा प्रारंभ किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑपरेशन निस्तर किससे संबंधित है? इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यमन में चक्रवात में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए ऑपरेशन निस्तर जो है संबंधित है। ऑपरेशन निस्तर यमन में चक्रवात में प्रवेश करने के पश्चात सोकोट्रा द्वीप जो यमन में है फंसे भारतीयों को वापस लेने के लिए चलाया गया। और ऑपरेशन समुद्री जो है मैत्री इंडोनेशिया के बीच जो है सुलावेसी प्रांत में भूकंप और उत्तर पूर्वी सुमानी सुनामी जो हुआ था उससे पीड़ित लोगों के लिए सहायता के लिए चलाया गया था। और इम्बलेक्स 2018 से 19 में आया था, भारत और म्यांमार के सेनाओं के मध्य संयुक्त अभ्यास है। तो आपको याद रखना है, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, निस्तर जो है यमन में फंसे भारतीयों को वापस लाने के लिए शुरू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन व्यक्ति हाल ही में वाशिंगटन में विश्व बैंक के कार्यकारी निदेशक के वरिष्ठ सलाहकार नियुक्त किए गए हैं? इसका आंसर जाएगा option number B, Rajiv Topno. Rajiv Topno Washington में विश्व बैंक के कार्यकारी निदेशक के वरिष्ठ सलाहकार नियुक्त किए गए हैं। राजीव टोपनो उन्नीस सौ छियानवे के गुजरात कैडर के प्रशासनिक अधिकारी सेवा में अधिकारी रहे हैं और इनका कार्यकाल तीन वर्षों का होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और भूटान के बीच कौन सा सेना तैनात की जा रही है? भारत और भूटान के बीच कौन सा सेना तैनात की जाती है? तो इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सशस्त्र एसएसबी। भारत और भूटान के बीच सशस्त्र सीमा बल एसएसबी की तैनाती की जाती है और सशस्त्र सीमा बल भारत भूटान एवं भारत नेपाल सीमा की रक्षा करती है। तो आपको याद रखना है, इसका आंसर ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पश्तून समुदाय किस देश से संबंधित है? इसका आंसर जाएगा option number B, Afghanistan. Pashtun समुदाय तालिबान विद्रोह का यह जुड़ा हुआ है और यह अफगानिस्तान से संबंधित है। पश्तून समुदाय पाकिस्तान में भी पाया जाता है और कुर्दिश समुदाय जो है जन समुदाय पूर्वी ईरान और इराक में पाया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दुकम पतन किस महासागर में स्थित है? इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अरब सागर। दुकम पतन अरब सागर में स्थित है। भारत को सैन्य उपयोग के लिए ओमान में स्थित जितना भी रणनीति होता है उसे महत्वपूर्ण दुकम पतन का अधिकार मिला है और यह बंदरगाह ओमान के दक्षिणी पूर्वी तट पर स्थित है। पारादीप बंदरगाह कहाँ है? तो आपको याद रखना है उड़ीसा में है, समुद्री पतन है। कांडला पतन जो है ज्वारीय बंदरगाह है जो गुजरात में स्थित है। और जवाहरलाल नेहरू पतन जो है भारत का सबसे बड़ा कंटेनर पतन है। तो आपको याद रखना है, इससे एक प्रश्न अवश्य एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 1960 के सिंधु जल बंटवारे के तहत भारत निम्न में से कितने किस नदी का उपयोग जो है नहीं कर सकता है? इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर डी, चिनाब। वर्ष 1960 के सिंधु जल बंटवारे के तहत भारत चिनाब नदी के जल का उपयोग नहीं करता है। सिंधु नदी के अनुसार सन जो हुआ था संधि 1960 में, इसमें तीन पूर्वी नदियों अर्थात रावी, ब्यास और सतलुज का नियंत्रण भारत को प्रदान किया गया है। पश्चिमी तीन नदियां सिंधु, झेलम और चिनाब का नियंत्रण पाकिस्तान के अधीन है। और इसका संधि जो कब हुआ था, 19 सितंबर 1960 को किया गया था। और सिंधु नदी की लंबाई 2880 है, तो आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव पूंजी सूचकांक कौन जारी करता है? विश्व बैंक या इसका समूह या यूएसए का राष्ट्रीय विकास या आर्थिक मंच के द्वारा? इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मानव विकास सूचकांक विश्व बैंक के द्वारा जारी किया जाता है। और विश्व बैंक द्वारा कौन कौन सा रिपोर्ट भी जारी किया जाता है वो भी आपको याद रखना है। ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोटेक्ट जारी किया जाता है, global investment comprehensive report, ease of doing report, ये सभी जारी किया जाता है। और विश्व मानव पूंजी सूचकांक में सिंगापुर इस बार शीर्ष स्थान रहा है और भारत की इसमें पचपनवा स्थान है, एक सौ पचपनवा। तो आपको याद रखना है इस सूची में भारत एक सौ पचपनवा स्थान है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसान घाट किसकी समाधि स्थल है? इसका आंसर जाएगा option number A, Chaudhary Charan Singh. आपको याद रखना है किसान घाट चौधरी चरण सिंह के समाधि स्थल है। चैत्रा जो है बी आर अंबेडकर की है और एकता स्थल जो है ज्ञानी जैल सिंह की है। उद्यम भूमि के आर नारायण की है और जवाहरलाल नेहरू का शांतिवन है। अटल बिहारी वाजपेयी का हाल ही में, उनको भी आपको याद रखना है, स्मृति स्थल है। तो इससे भी एक प्रश्न पूछा जा सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा इनमें से भिन्न है? गुलाबी शहर किसको कहा जाता है, या महलों का शहर किसको कहा जाता है, या बंगाल का शोक, या दक्षिण भारत की गंगा? तो इसमें से बी नंबर जो ऑप्शन है भिन्न है। महलों का शहर जो है बम्बई, यह सुमेलित आपको दक्षिण की गंगा या वृद्ध गंगा गोदावरी को कहा जाता है। सात टापुओं का शहर मुंबई को कहा जाता है। महलों का शहर कोलकाता को कहा जाता है। तो यह जो है भिन्न है, बम्बई आना ही होगा, कोलकाता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? इसका आंसर जाएगा option A number justice Hiralal J Kania Bharat के प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे। उच्चतम न्यायालय की स्थापना अनुच्छेद 124 के एक के तहत की गई है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ स्थित है? इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए, नीदरलैंड के the Hague शहर में अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय स्थित है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में पंद्रह जज होते हैं और इनका कार्यकाल नौ वर्ष का होता है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की अधिकृत भाषाएं भी आपको याद रखना है, अंग्रेजी और फ्रांसीसी है। और अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का कार्यकाल कितना होता है? तो तीन वर्ष का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश के रेडियो स्टेशन ने लिपुलेख, काला पानी और लिम्पियाधुरा के मौसम बुलेटिन के लिए जारी देना शुरू कर दिया है? इसका आंसर जाएगा option number C, Nepal. Nepal के रेडियो स्टेशन ने लिपुलेख, काला पानी और लिम्पियाधुरा के मौसम बुलेटिन की जानकारी देना अब शुरू कर दिया है। नेपाल ने अपने नए नक्शे में उपरोक्त भारतीय स्थलों को भी अपना हिस्सा बताया है, तो इससे विवाद रहा है, तो ये प्रश्न पूछा भी जा सकता है आने वाले एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव अवशेषों के दफन या दाह संस्कार के लिए खाद बनाने की अनुमति देने हेतु कौन सा कानून अभी पारित किया गया है जो पहला देश है अमेरिका? इसका आंसर जाएगा option number C, Washington. Washington ने मानव अवशेषों के दफन या दाह संस्कार के लिए खाद बनाने अनुमति हेतु एक कानून पारित करने वाला पहला राज्य बन गया है जो अमेरिका का है। और इसका उद्देश्य अंतिम संस्कार और दफनाने होने वाले हेतु कार्बन उत्सर्जन की कमी करना है, तो आपको याद रखना है। इसका आंसर जाएगा वाशिंगटन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कमिंग राउंड द माउंटेन के लेखक कौन है? इसका आंसर जाएगा option number B, Ruskin Bond. Coming round the mountain के लेखक रस्किन बॉन्ड है। यह संस्करण जो है भारतीय बच्चों में लोकप्रिय रस्किन बॉन्ड ने अपने पचासवें जन्मदिन के अवसर पर यह प्रकाशन किया है और इसमें तेरह वर्ष के लड़के का जो है जन्म के विभाजन पर एक कहानी इसमें उपन्यास में लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे गांधी पीस फाउंडेशन नेपाल गांधी द्वारा नोबेल शांति पुरस्कार 2020 से सम्मानित किए जाने की घोषणा की गई है?
इसका आंसर हो जाएगा option number B Kanhaiya Tripathi. Kanhaiya Tripathi को गांधी पीस फाउंडेशन द्वारा नेपाल गांधी नोबेल शांति पुरस्कार 2020 से सम्मानित किए जाने की घोषणा की गई है और डॉक्टर त्रिपाठी को यह पुरस्कार उनके गांधी और शांति कार्य के लिए यह दिया जा रहा है। तो इसका आंसर हो जाएगा option number B. Next question है, निम्नलिखित में से कौन सी वस्तु जीवाणुओं से नष्ट नहीं होती है? इसका आंसर हो जाएगा option number D plastic. Plastic जीवाणुओं से नष्ट नहीं होती है। प्लास्टिक उच्च अणु वाले बहुलक होते हैं और प्लास्टिक को बहुलीकरण प्रक्रिया द्वारा बनाया जाता है। प्लास्टिक प्राकृतिक का उदाहरण में लाख हो जाएगा। तो आपको याद रखना है यह जीवाणु द्वारा नष्ट नहीं होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत स्टेज फोर कार्बन उत्सर्जन मानक है। भारत ने 2020 में इसको अपनाया है और यह कार्बन उत्सर्जन वाहन की सीमा निर्धारण के लिए पैकेज को प्रदर्शित करता है। निम्न गैसों में से कौन सा इसके अंतर्गत आता है? तो इसका आंसर जाएगा option number C nitrogen oxide. आपको याद रखना है भारत स्टेज फोर कार्बन उत्सर्जक मानक है और 2020 में वाहन उत्सर्जन सीमा निर्धारण करने के लिए एक पैकेज जो है प्रदर्शित किया गया है। इसके अंतर्गत नाइट्रोजन ऑक्साइड आच्छादित है और भारत स्टेज फोर उत्सर्जन मानक संबंधित हेतु नियामक है जो यूरोप के यूरो उत्सर्जन के समान हो गया है। तो इसको याद रखना है, आंसर हो जाएगा C number nitrogen oxide. Next question है, निम्न में से किसे जल पुरुष के नाम से जाना जाता है? इसका आंसर जाएगा option number B Rajendra Singh को। राजेंद्र सिंह को जल पुरुष के नाम से लोकप्रिय माना जाता है और राजेंद्र सिंह तरुण भारत संघ और गैर सरकारी संगठन के चेयरमैन भी रहे हैं और 2015 में इन्हें स्कॉट होम वाटर प्राइज भी दिया गया है। तो और, और 2001 में इनको रेमन मैग्सेसे पुरस्कार भी मिला है। तो आपको याद रखना है जल पुरुष के नाम से राजेंद्र सिंह को जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पन्ना पटना झील कहाँ उपस्थित है? इसका आंसर जाएगा option number A Hassan Karnataka. Panna Patna झील कर्नाटक हासन में स्थित है। डल झील कहाँ है? जम्मू कश्मीर में स्थित है। पवई झील महाराष्ट्र में है। आपको याद रखना है झीलों से प्रश्न भी एग्जाम में हर एक एग्जाम में पूछा जाता है रिलेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार में सर्वाधिक वर्षा वाला जिला का स्थान बताना है, कौन सा है? इसका आंसर जाएगा option number A Kishanganj. Bihar में सर्वाधिक जिला जो है वर्षा वाला किशनगंज है। बिहार में वर्षा का वितरण असमानता बनी रहती है, तो आपको याद रखना है सबसे कम जो है बिहार में औरंगाबाद में होता है और सबसे ज़्यादा जो है किशनगंज में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहार राज्य ने निम्नलिखित में से कौन से राष्ट्रीय राजमार्ग गुजरते हैं? इसमें से बताना है आपको।
बिहार से। इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ई, इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक। बिहार राज्य से होकर राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच जो है टू गुजरता है, N H twenty eight, N H thirty और एन एच थर्टी वन। विकल्प में से आपको बता दें बिहार में कुल अठारह सड़कों को राष्ट्रीय राजमार्ग का दर्जा प्राप्त है, जिसमें कुल पाँच हज़ार तीन सौ पचासी किलोमीटर है। और बिहार में राष्ट्रीय राजमार्ग थर्टी वन सबसे लंबा है और राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या N H thirty three B जो है सबसे छोटा राजमार्ग है। तो इसका आंसर जाएगा option number E. Next question है, बायोगैस मुख्यतः होती है किसकी? आंसर हो जाएगा option number C, carbon dioxide और मीथेन। बायोगैस में मुख्यतः कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन गैस होती है। बायोगैस से प्रदूषण नहीं होता है। गोबर, कूड़ा करकट, मानव मल, ये सभी जो है बायोगैस से इससे विकास किया जा सकता है। और उन्नीस सौ इक्यासी से बयासी में बायोगैस परियोजना बनाई गई थी। तो आपको याद रखना है बायोगैस में मीथेन 65% पाया जाता है और धान के खेतों में भी मीथेन गैस पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समृद्ध यूरेनियम होता है। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, प्राकृतिक रेडियो जो होता है प्राकृतिक यूरेनियम, जिसमें रेडियोधर्मी यूरेनियम 235 का आइसोटोप घटक कृत्रिम रूप से बढ़ाया जाता है, ये जो है समृद्ध यूरेनियम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई के परामर्श से केंद्रीय सरकार ने किस सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक की अधिग्रहण पूंजी पंद्रह हजार करोड़ रुपए से बढ़ाकर पच्चीस हजार तक वृद्धि की घोषणा की है? आप इसका ऑप्शन जो है प्रश्न को रोक के इसका आंसर सोचें कि इसका आंसर क्या होगा। मैं यहाँ पे समय को सीमित को देखते हुए ऑप्शन को जल्दी से बता दिया जा रहा हूँ इसका आंसर। तो आप प्रश्नों को रोकिए और उसका आंसर सोचिए और तब बताइए कि आपके कितने स्कोर आ रहे हैं और उसको कमेंट में बताइए अवश्य। तो इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर डी। आपको बताता हूँ इंडियन ओवरसीज इसका बैंक होगा। रिजर्व बैंक आरबीआई के परामर्श से केंद्रीय सरकार ने इंडियन ओवरसीज अधिकृत बैंक पंद्रह हजार करोड़ से बढ़ाकर पच्चीस हजार तक इसकी वृद्धि की दी गई है। और आपको याद रखना है इंडियन ओवरसीज बैंक से संबंधित इसकी स्थापना हुआ था दस, दस फरवरी को किया गया था। दस फरवरी उन्नीस सौ सैंतीस को इंडियन ओवरसीज बैंक की स्थापना की गई थी और इसका मुख्यालय चेन्नई और तमिलनाडु में है। और एमडी एंड सीईओ कौन है अभी? जो है पार्थ प्रतिमा सेन गुप्ता वर्तमान में है अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय संस्कृति और पर्यटन मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल ने भारत के किस शहर में राष्ट्रीय संग्रहालय में Indian heritage in digital space के साथ एक प्रदर्शनी की शुरुआत की है?
इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, नई दिल्ली। केंद्रीय संस्कृति और पर्यटन मंत्रालय प्रहलाद सिंह पटेल ने भारत के नई दिल्ली में राष्ट्रीय संग्रहालय में Indian heritage in digital space शीर्ष के तहत एक प्रदर्शनी की शुरुआत की और यह प्रदर्शनी देश में अपनी तौर से पहली है और इस प्रदर्शनी में तकनीकी उपयोग I H D S कार्यक्रम के द्वारा हेरिटेज मॉडल बनाने के लिए किया गया। तो आपको याद रखना है। और दिल्ली से संबंधित आपको कुछ आपको बता देता हूँ, दिल्ली के अभी उपराज्यपाल कौन है? अनिल बैजल। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाइन्टी is reach कहाँ पे स्थित है? नाइनटीन ईस्ट रिज जो है कहाँ पे स्थित है? इसका आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर डी, हिंद महासागर। नाइन्टी ईस्ट रिज हिंद महासागर में स्थित है। नाइन्टी ईस्ट रिज लगभग पाँच किलोमीटर लंबी है। यह कटक बंगाल की खाड़ी से होकर दक्षिण की ओर जाती है और इसकी औसत चौड़ाई 200 किलोमीटर है। तो चैलेंजर कटक जो है अटलांटिक महासागर में है और नाइनटीन ईस्ट रिज जो है हिंद महासागर में है। पश्चिम और पूर्वी हिंद महासागर को यह विभाजित करती है। तो आपको याद रखना है यह हिंद महासागर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या है? आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सौर सेल। कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत सौर सेल है। सौर सेल सिलिकॉन की बनी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में कार्बन डाइऑक्साइड CO2 के उत्सर्जन में सर्वाधिक योगदान देने वाला देश कौन सा है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चीन। CO2 उत्सर्जन के मामले में सर्वाधिक योगदान देने वाला चीन है, जो विश्व के कुल हरित गृह गैस उत्सर्जन का 21.5% उत्सर्जन करता है और अमेरिका 22.2% दूसरे स्थान पर है। भारत जो है चौथे स्थान पर है। तो आपको याद रखना है तीसरा स्थान किसका है? यूरोपीय यूनियन का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश वर्ष क्या होता है? इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, प्रकाश द्वारा एक वर्ष में चली गई दूरी प्रकाश वर्ष कहते हैं। एक प्रकाश वर्ष बराबर होता है nine point four six into ten to power fifty metre होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो मैंने इसमें टोटल फोर्टी क्वेश्चन को डिस्कशन कराया। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दे, शेयर करें और जो दोस्त चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें और अपना कमेंट में स्कोर अवश्य बताएं कि आपके कितने सही हो रहे हैं। और पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं, वहां से मिल जाएगा आपको सभी पीडीएफ। तो मिलते हैं नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।